खबरों में बने रहने के लिए बेल आइकॉन दबाइए और ABP News को सब्सक्राइब कीजिए। 25 घंटे बाद मोदी दोबारा पीएम पद की शपथ लेंगे। मोदी के साथ कौन-कौन नेता शपथ लेंगे, इसको लेकर चर्चा लगातार चल रही है। अमित शाह bjp के अध्यक्ष कल से ही लगे हुए हैं। कल मोदी के साथ अमित शाह की पांच घंटे तक बैठक हुई। आज सहयोगी नेताओं के साथ अमित शाह ने चर्चा की है और इस चर्चा की पूरी जानकारी जाकर प्रधानमंत्री को दी है। अब प्रधानमंत्री मोदी देश के चुनिंदा प्रधानमंत्रियों में से हैं जो दो बार लगातार बहुमत के साथ पीएम बन रहे हैं। मोदी से जुड़ी 19 कहानियां अब हम आपको दिखाने जा रहे हैं। नरेंद्र मोदी सात भाई बहनों में बीच के हैं। उनसे बड़ी एक बहन और दो भाई, तो उनसे छोटे दो भाई और एक बहन है। सबसे बड़ी बहन है शारदा बहन, उसके बाद सोम भाई, फिर अमृत भाई। नरेंद्र मोदी से छोटे हैं प्रहलाद भाई, उसके बाद बसंती बेन और फिर पंकज मोदी।
सबसे बड़ा किस्सा जो है वो यादगार किस्सा तो वही है कि वो उनके पिताजी रेलवे स्टेशन में एक दुकान लगा रखी थी। उनके पिताजी की दो दुकानें थी, एक दुकान थी और उस सदर एरिया में प्लस रेलवे स्टेशन में। उनके उन दिनों में उनके एरिया में ट्रेन एक दो एक दो ट्रेनें ही जाती थी और उनके स्टेशन में दो तीन बार ही दिन में ट्रेन आता था। तो उस समय कुछ पैसे बनाने के लिए उनके पिताजी ने वहाँ पे चाय की स्टॉल भी लगा रखी थी। तो उन्होंने नरेंद्र मोदी को भी कहा था कि तुम जाते हुए मेरे पास आना, क्योंकि जब वो स्कूल सुबह आती थी ट्रेनें तो उस टाइम नरेंद्र मोदी जी स्कूल में जाते थे, तो उसने कहा कि स्कूल में जाने से पहले तुम मेरे को आके हेल्प करना चाय बेचने में। तो ये एक यादगार बात है कि वो चाय बेचते थे। चाय बेचने मतलब चाय बेचना ही उनका पेशा नहीं था, परंतु अपने पिताजी को हेल्प करते थे चाय बेचने में। तो I think it is very grounded. ये बात मैंने लिखी अपनी किताब में, लोगों को बहुत पसंद आई।
बीएन हाई स्कूल में पढ़ाई के दौरान मोदी एनसीसी के अलावा रंगमंच में भी सक्रिय थे। मोदी की एनसीसी वाली तस्वीर और जोगीदास खुमाण नामक नाटक में मुख्य किरदार की भूमिका निभाने वाले फोटोग्राफ्स इसी स्कूल की पढ़ाई के दौरान के हैं। बचपन में ही मोदी शर्मिष्ठा सरोवर में एक मगरमच्छ के बच्चे को पकड़ लाए थे।
वडनगर में पढ़ाई के दौरान ही मोदी राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ यानी आरएसएस से भी जुड़े। शुरुआती जीवन में ही मोदी वीएचपी में भी सक्रिय रहे। वडनगर से अहमदाबाद आने के बाद मोदी का घर से रिश्ता खत्म जैसा हो गया और वो संघ और वीएचपी के नजदीक आते चले गए और आगे चलकर वो संघ के प्रचारक बन गए।
मोदी कॉलेज की पढ़ाई छोड़कर एक बार फिर से देश के अलग-अलग हिस्सों में भटके, जिसमें हिमालय की यात्रा भी थी। वो केदारनाथ के नजदीक गरुड़ चट्टी में भी रहे और कोलकाता के बेलूर मठ भी गए, रामकृष्ण आश्रम में बतौर साधु शामिल होने के लिए।
वीएचपी के लिए काम करने के बाद मोदी ने बतौर आरएसएस प्रचारक काम शुरू किया। 1972 में वो औपचारिक तौर पर प्रचारक बने। नडियाद में मोदी वहां से संतराम मंदिर के एक छोटे से कमरे में रहते थे।
1975 में जब देश में आपातकाल लगा, उस वक्त मोदी वडोदरा में संघ के विभाग प्रचारक थे। इमरजेंसी लगने के बाद मोदी ने भूमिगत होकर आंदोलन को आगे बढ़ाया। इमरजेंसी के दौरान मोदी ने सरदारों जैसा गेटअप भी बनाया, जो तस्वीर काफी मशहूर हुई।
उन्नीस सौ चौरासी में जब लोकसभा के चुनाव हुए तो इंदिरा गांधी की हत्या के कारण जब पूरे देश में कांग्रेस की लहर चली और bjp को महज दो सीटें पूरे देश में मिली, तो उसमें से एक सीट गुजरात के मेहसाणा की थी, जहां से ए के पटेल लोकसभा चुनाव जीते। कहा जाता है मेहसाणा में जीत का आधार रखने में मोदी का बड़ा हाथ था।
मोदी का bjp से औपचारिक नाता उन्नीस सौ सतासी में जुड़ा, जब वो प्रांत के सह संगठन मंत्री बनाए गए और फिर अगले ही साल यानी 1988 में संगठन मंत्री। इस दौरान मोदी ने पहली बार अहमदाबाद नगर निगम में bjp को सत्ता दिलाई। इसके बाद 2001 तक मोदी संगठन को मजबूत करने में लगे रहे। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आज भी पुराने कार्यकर्ताओं को नाम से पहचानते हैं।
ऐसा है कि मोदी तो पहले गुजरात में थे और वो आरएसएस के में थे और वहाँ से आखिर जब 19 इमरजेंसी के टाइम उससे पहले नव निर्माण मूवमेंट हुआ तो उस टाइम में थोड़ा चर्चा में आए थे। और इमरजेंसी के टाइम जब आरएसएस के ऊपर प्रकोप था गवर्नमेंट का, उस टाइम उन्होंने काफ़ी काम किया था, तो वो अपने बॉसेस की नज़रों में आ गए थे, तो उनका सेकंडमेंट हो गया था आरएसएस से लेके bjp में। जब अटल बिहारी, जब लाल किशन आडवाणी बने प्रेसिडेंट bjp के, तो उनको आरएसएस से उन्होंने डेप्यूटाइज कर दिया bjp में <coughs> और उनको कुछ चार्ज दे दिया कुछ कामों का, तो उन्होंने अच्छा काम किया। जैसे फॉर इंस्टेंस उन दिनों में राजकोट म्यूनसिपैलिटी वगैरह जीता, जीते bjp के लिए। उस टाइम bjp का कुछ भी नहीं था, तो आस्ते आस्ते वो पावर में आ गए, आस्ते आस्ते उनकी इंपॉर्टेंस बढ़ गई पार्टी में।
पार्टी के शीर्ष नेतृत्व ने गुजरात में 2001 की 26 जनवरी को आए भूकंप के बाद राहत कार्यों में शिथिलता और उपचुनावों में bjp की हार के बाद जब केशुभाई पटेल को मुख्यमंत्री पद से हटाने का फैसला कर लिया, तो 3 अक्टूबर 2001 को मोदी की एक बार फिर से गुजरात में धमाकेदार वापसी हुई।
मोदी ने 7 अक्टूबर 2001 को गुजरात के मुख्यमंत्री पद की शपथ ली। मोदी की ये भूमिका 21 मई 2014 तक जारी रही, जब उन्होंने गुजरात के मुख्यमंत्री पद से इस्तीफा दे दिया केंद्र में पीएम पद संभालने के लिए। मोदी गुजरात के इतिहास में सबसे लंबे समय तक लगातार मुख्यमंत्री रहने वाले शख्स हैं।
देखिए, बहुत कई चीज़ें हैं, जैसे गुजरात अगर आपको याद हो तो टिंडर बॉक्स था राइट का, यानी हम तो पूरे, हम तो बड़े हुए हैं ना फसाद देखते हुए। मतलब हमारे यहाँ तो शर्त लगती थी कि भाई अभी तीन महीने के बाद होने वाला है, फिर पंद्रह दिन कर्फ्यू होगा, ऐसा। हमने गुजरात में 200-200 दिन के कर्फ्यू देखे हैं। एक वो, दूसरा हमारे यहाँ रथ यात्रा निकलती है अहमदाबाद में, तो वही रथ यात्रा जब निकलती है ना उसको कयामत की वो समझते हैं कि पता नहीं क्या क्या होगा। मोदी साहब ने ऐसा कर दिया कि वो वो कर्फ्यू बच्चों को पता भी नहीं है क्या है। यानी उनके 2002 के बाद का जो जब जो दौरा रहा उसके बाद गुजरात में एक दिन का कर्फ्यू नहीं हुआ, ये बहुत बड़ी उपलब्धि है।
पीएम मोदी को अपनी मां से बहुत लगाव है। वो हर बड़े काम से पहले मां का आशीर्वाद लेना नहीं भूलते। एक इंटरव्यू में मां को लेकर पीएम मोदी की भावुकता सामने आ चुकी है।
हमारे पिताजी तो रहे नहीं है, माताजी है, नब्बे साल से भी ज्यादा उम्र है, आज भी अपने सारे काम खुद करती हैं, सब कुछ काम खुद करती हैं। पढ़ी लिखी नहीं है, लेकिन tv के कारण उसका उनको समाचारों का पता रहता है, दुनिया क्या चल रही है, वरना कुछ पता नहीं था। अब जब हम छोटे थे तो हमारा गुजारा करने के लिए वे अड़ोस पड़ोस के घरों में बर्तन साफ करना, पानी भरना, मजदूरी करना। आप कल्पना कर सकते हैं कि एक मां ने अपने बच्चों को बड़ा करने के लिए कितना कष्ट उठाया होगा।
पीएम बनने के बाद सामने आया कि pm narendra modi करगिल युद्ध के समय करगिल में मौजूद थे। उन्होंने खुलासा किया कि जब करगिल में गोलियां चल रही थीं तब वो करगिल में ही रुके थे। उस वक्त मोदी bjp महासचिव होते थे और जम्मू कश्मीर का प्रभार उनके पास था।
मैं करगिल पहले भी आया हूं और जैसे मुख्यमंत्री जी बता रहे थे, आज तो जब मैं आया तो मैं तालियों की गड़गड़ाहट सुन रहा हूं, लेकिन पहले तब भी आया था जब बम, बंदूक और पिस्तौल की आवाजें सुनाई दे रही थी, सीमा पार से गोलियां चल रही थी, युद्ध जारी था। उसी समय मैं यहां पर था, आपके बीच रहता था।
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को उनके कपड़ों के लिए जाना जाता है। उनके हाफ बाजू के कुर्ते हों या उनके सूट, वो हमेशा स्टाइलिश कपड़े पहनते हैं और इसलिए कई बार विपक्ष के निशाने पर भी आते आए हैं।
उनको कपड़ों का शौक है, आ, लेकिन आ, एक वक्त ऐसा था गुजरात में जब वो सीएम थे, जब वो विदेशी कपड़े भी पहनते थे। सबसे बड़ी चीज जो मोदी जी को चुभी होगी पिछले पांच सालों में, वो ये सूट बूट की सरकार वाली जो लाइन है वो थी। और ये अच्छी बात है, मैं समझता हूं कि उसके बाद उन्होंने ऐसा नहीं किया।
मोदी साहब ने हमको, हमारे साथ जो उनकी बातें हमेशा होती थी, तो वो उनका एक बाहर वो मतलब घूमते रहे, घर छोड़ दिया था उन्होंने, और उनकी एक सेक्लूडेड जो लाइफ थी, यानी वैसे वो चीज़ों के बड़े शौकीन हैं, यानी अच्छा पहनना और, लेकिन फिर एक सादगी का मिजाज भी है उनका। इसलिए मैं हमेशा कहता हूं कि मिजाज की सादगी जो है ना वो इम्पोर्टेंट है। एक आदमी है कुछ भी नहीं, कपड़े भी ढंग के नहीं है, लेकिन शाहाना मिजाज रखता है, और एक आदमी यानी सिंप्लिसिटी ऑफ माइंड, तो वो मोदी साहब में हमेशा थी। तो वो आरएसएस का एक सिंप्लिसिटी का जो वो जो है कल्चर रहा है, तो वो उससे वो वो मेल बैठता है।
अच्छा। पीएम मोदी की खासियत है कि वो अपने ऊपर हुए हमलों से ताकत हासिल करते हैं। जैसे कांग्रेस ने चौकीदार चोर है का नारा दिया तो उन्होंने इसे मैं भी चौकीदार है के नारे में बदल दिया। 2014 में चाय वाले का जिक्र हुआ तो चाय पर चर्चा के नाम से पूरा प्रचार छेड़ दिया गया।
ये तस्वीरें काशी की जनता का धन्यवाद करने पहुंचने की है। पीएम मोदी ऐसे पहले गैर कांग्रेसी पीएम है जो पूर्ण बहुमत से संसद में लौटे। दिलचस्प बात तो यह है कि मोदी ने अपने संसदीय क्षेत्र वाराणसी में रोड शो किया, पर वोट मांगने नहीं गए, पर चुनाव जीतने के बाद धन्यवाद देने जरूर पहुंचे।
इससे पहले भारत के किसी प्रधानमंत्री को इस तरह नहीं देखा गया। केदारनाथ से ऊपर एक गुफा में नतीजों से पहले पीएम मोदी ने साधना की। विपक्ष ने इसे भले ही प्रचार का तरीका कहा हो, लेकिन मोदी की तस्वीरों ने खूब सुर्खियां बटोरी।
2019 चुनाव प्रचार के दौरान मोदी ने और भी कई रिकॉर्ड तोड़े। उन्होंने 27 राज्यों में कुल 142 रैलियां और 1 लाख किलोमीटर का सफर तय किया।
पीएम मोदी ने 2014 शपथ ग्रहण में पाकिस्तानी पीएम को बुलाकर दोस्ती का कदम बढ़ाया था, लेकिन पुलवामा हमले के बाद एयर स्ट्राइक कर आतंक के साथ कोई समझौता नहीं किया जाएगा। इस बार शपथ ग्रहण में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने पाकिस्तानी पीएम को न्योता नहीं भेजा है।
मोदी जी ने अपने एक अब इंटरव्यू में कहा है कि वो फाइल पढ़ते नहीं हैं, क्योंकि वो जो लंबा 10, 12, 15 पन्नों की जो एक समरी आती है, वो कहते हैं कि इस तरीके से मैं काम नहीं कर सकता। उनके काम करने का तरीका ये है कि वो अपने अफसर से कहते हैं कि जो 12-15 पन्नों का जो माल है उसको दो मिनट में समराइज करके उनको एक वर्बल ब्रीफिंग दे दें और उसके बाद वो तय करते हैं कि आ, क्या करना है, नहीं करना है।
डिटर्मिन्ड एंड स्ट्रांग है, जो करना है तो वो करना ही है। तो एक तरह से यही बात है, सब लोगों से मिलजुल करते। जैसे अक्सर सुबह सुबह मेरे पास फ़ोन आ जाता मोदी साहब का अखबार, अरे नाग साहब ये क्या लिख दिया अखबार में, और किसी दिन फ़ोन आ जाएगा, अरे ये तो बहुत बढ़िया लिख दिया। और सुबह सुबह फ़ोन आ जाता साढ़े छः सात बजे, जिस टाइम में पत्रकार तो सो के उठता नहीं है। और इन दिनों में हम इतना सेलफोन भी नहीं यूज़ करते थे, तो वो लैंडलाइन में आता था और लैंडलाइन हमारे ड्राइंग रूम में होगा और बेडरूम में से आया तो बीवी कहती थी कि आ गया चीफ मिनिस्टर का फ़ोन आ गया, तो फिर उठ के जाना पड़ता था। पर ये मेरे को बहुत अच्छी लगती थी कि जो that you are in direct connect, यही मोदी जी की खास बात है कि is in direct connect with people with whom he is dealing.